दोस्तों, इस दुनिया में काफी सारे ऐसे मिस्टीरियस चीजें हैं जिसका अभी तक खुलासा नहीं हुआ है। कुछ रहस्यमय चीजें ऐसी होती हैं जिसे हमारे वैज्ञानिक इतने हाई टेक्नोलॉजी होने के बावजूद पता लगाने में नाकाम हो जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल the historic world में। मैं हूं आपकी होस्ट सैमी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the mystery of Atlantis के बारे में। लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही मिस्टीरियस कंटेंट के लिए। atlantis की कहानी एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर प्लाटो से आती है, जिन्होंने अपने दो बुक टीमियस और क्रीशियस में शहर के बारे में लिखा है। प्लाटो के अनुसार atlantics एक एडवांस civilization थी जो कि बहुत ही शक्तिशाली और धनी साम्राज्य थी। कहा जाता है कि atlantis के लोग हाईली स्किल थे एग्रीकल्चर, इंजीनियरिंग और आर्किटेक्चर में, और उनकी समझ अपने समय से बहुत आगे की थी, ऐसा माना जाता है। इस फैक्ट के बावजूद कि atlantis के अस्तित्व का कोई ठोस सबूत नहीं है, बहुत से लोग मानते हैं कि ये कहानी सिर्फ काल्पनिक है। atlantis की लोकेशन को लेके काफी सारी थ्योरीज रखे गए हैं। कुछ लोगों का मानना है कि ये मेडिटेरियन या अफ्रीका के कोस्ट पे हो सकता है, वहीं कुछ लोगों का कहना है कि ये कैरेबियन में या अंटार्कटिका में भी हो सकता है। प्लाटो के अनुसार atlantis भूकंप और बाढ़ की वजह से एक ही दिन में डिस्ट्रॉय हो गया। कहा जाता है कि शहर का विनाश देवता की ओर से दिया गया पनिशमेंट था, जो atlantis के लोगों के अहंकार से नाराज थे, जबकि कई लोगों का मानना है कि ये सारी बातें सिर्फ एक मिथ है। सालों से atlantis के खोए हुए शहर को खोजने के लिए कई अभियान और research किए गए हैं। हालांकि इनमें से कोई भी खोज सफल नहीं हुई है। इस फैक्ट के बावजूद कि atlantis के अस्तित्व का कोई ठोस सबूत नहीं है, फिर भी खोए हुए शहर की तलाश पूरी दुनिया में की जाती है और लोगों की कल्पना पे भी ये चीज कब्जा करना जारी रखी है। atlantis वास्तव में अस्तित्व में था या नहीं, खोए हुए शहर को लोगों ने सदियों से सिर्फ अपनी इमेजिनेशन में रखा है, जबकि हम atlantis के असली पोर्शन को कभी नहीं जान पाए। ज्ञान और समझ की खोज एक यात्रा है जिसके सफर में बहुत कुछ सीखने मिलता है। यहाँ हम atlantis के रहस्य पर हमारे वीडियो में एंड लाते हैं। I hope आपको इस वीडियो से काफी सारी चीजें पता चली होगी। ऐसे ही कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल the historic world को। Thank you for watching.